आप सबका आभारी हूँ कि आप समय निकाल करके इस ज़ादा समय तो नहीं था लेकिन जितना समय मिला उसका मुझे भी लाब मिला है और आपको आना मेरे लिए बहुत मत्वपूर है पिछले साल जब मैं वासिंटन आया था तो मैंने टैक हैंट्रिक एक करकम मैं शामिट हुआ था और उस समय भी आपसे कुछ साथियों से मिलने का मुका मिला था भारत मैं भी आपसे कई भी साथियों से समय समय पर मुझे मिलने का उसर मिला है आज एक साल बाद मैं दुनिया के बड़े-बड़े जो इनोवेटर्स हैं उनके बीच अपने आपको गर्व मैसुस कर रहा हूँ को मैं आप सब को बीच आएक बैठा हूँ मैं जो गुर्जा देख रहा हूँ जो उत्सा देख रहा हूँ और भारत इक पती जो एक भरोसा देख रहा हूँ ये वाकरी हमें बहुत ही सुखन रखता है क्योंकि जब आप जैसे एक्सपर्ट लोग कोई बात पताते हैं बदलती हुई दुनिया के विश्यमें और भारत के संभावनाओं के विश्यमें तब भारत में भी एक नीती नीधरन में हमारा विश्वास बढ़ जाता है कुछ चीजों का सुखाव भी आपने दिया है मेरे टीम ने सारी चीजों को नोट किया है क्योंकि हम चाहते हैं के आप जिस दुनिया में काम करते हैं और आप जिन दुनिया को अच्छी तरह जानते हैं जिसका बविश्य भी आपको अनुमानित है और तब आपके सुझाव आते हैं वो सुझाव बड़े वेलियोर होते हैं आपके अनुभव मेरे लिए बहुत एहम है और इसलिए मैं भले ही टाइम छोटा रहा होगा तो कम रहा होगा लेकिन उस महत्वर्ण बातों को बहुत तबज्य देता हूं उसको बहुत बड़ा प्रस्वा देता हूं एक बात सही है कि 21 पी सथी टेक्नोलोजी डिवर है शाहे दी जीवन का इक्षेत्र ऐसा होगा कि जिसको आप टेक्नोलोजी ड्राइव नँ करती हो कि सिसमें टेकनोलोजी का प्रभाव था अब मैं देखता हूँ टेकनोलोजी ड्राइव करने वाली है लिकिन ऐसे समय में स्रुफ टेकनोलोजी ये टेकनोलोजी प्लस डेमोक्रेट्सी इसका एक शंतुलन बहुत जरूरी है क्योंकि democratic values और technology का मिलना मानव कल्याण की guarantee देता है एक विश्वास पदा करता है और technology minus democracy मैं समझता हूँ किसी भी संकर के लिए एक वातरवन पदा कर देता है और भारत एक देश है जो जिसके पाद talent भी है democracy भी है market भी है और ऐसी golden opportunity मैं समझता हूँ बहुत rare होती है जो आज भारत के पास उफलब्द है और आप मैंसे बहुत एक लोग है जिनका भारत किसे के साथ निकटता रही है आपका अनुभव भी रहा है और आपने global level पे कई जगा पे काम किया है और भारत पे भी काम किया है तो आप comparison भी कर सकते हैं और उस comparison पे भी आप देखेंगे कि आपको plus one की position वहाँ नजर आएगी और इस अत्मेजी मैं इसको बड़ा भात्व मानता हूँ इनिशिएटिव ओन क्रिटिकल और अने अमर्जिं टेकलोरजी आईसेट इन्कूलुजीव इनोवेशन के लिए हमारे साजह कमिट्मेंट का प्रतीख है आप एसे कई साथियों से मैं पहले भी मिला हूँ भारत आपकी ग्रोस स्टोरी से फैमिलियर है और हम उस पर टरस भी करते हैं पिछले दसक में भारत रिफॉर्म, पर्फॉर्म एंड ट्रांस्फॉर्म इस मंत्र को लेकर के आगे चला है और पिछले दिनों का अनुभव से हमें लगता है कि इसमें हम गती जितनी ज़्यादा बढ़ाएंगे उसका फलक जितना ज़्यादा हम विक्सित करेंगे और जरुरत के आधार पर हम रिफॉर्म को भल देंगे तो शायद हम और अधिक प्रणाम कारी होंगे तो हमारा ध्यान इन दिनों उन बातों पर ज़्यादा है आध का भारत ambitious सपनी देखता है और मुने पूरा करने का भरसक प्रहास भी करता है आध भारत विश्व की पांच भी सबसे बीड़ी एकोनमी है विश्व की सबसे तेजी से गुरो करने वाली एकोनमी है और मैं पक्का मानता हूँ कि मेरा जो तीसरा कारकाल है उसमें हम third largest economy बब का हमारा जो गोल है उसको हम achieve कर लेंगे तो कि आज हम highest गुरो करने वाले दोग है जब दुनिया का सबस्वा बड़ा देश, सबस्वा बड़ी democracy तेजी से गुरो करेगी तो global peace और prosperity के भी एक आश्वासन उससे प्राप्त होता है और जो आज आप देख भी रहे है टेक्नोलोजी विक्सीत भारत की आत्रा का एक एहम स्तम्भ है इसलिए आज हमने भारत में technological collaboration और investment के लिए भूत्पुर्वा संभावनाए खड़ी किये भारती scale, भारत की capacity, भारत की capability और भारत का performance आप उसमें uniqueness देखते होंगे, आपने अनुभव किया होगा आज भारत के पास वन अप दे मोस्ट वाइब्रन डिजिटल एकोसिस्टिम है तीसरा सबसे बड़ा start-up एकोसिस्टिम आज भारत में है और विश्व का सबसे बड़ी युवा talent का यह बहुत ही महत्वपुर्ण चीज़े होती है और आज भारत एक तो policy driven हमारा governance है लेकिन साथ साथ stable policy and predictable policy उसमें हम आग रही हैं ताकि कोई भी investor के लिए या कोई भी महाँ काम करना चाहता है उसके लिए एक assurance उससे प्राप्त होता है और उस दिशा में हम प्रेतनसील है आज की technological transformation हम रीड की हड़ी के बिना शरीक की कलपना नहीं कर सकते हैं वैसे चीप्स के मिना कोई खारोबार चलना मुश्किल है और हम उस दिशा में इंदो यह बास ही है कि जिस गती से दुनिया में विश्य चला उसमें हम लेट है लेकिन हम एक बार शुरू करते हैं तो हमारी गती भी इतनी तेज होती है अब जैसे 5G में हम लेट से लेकिन आज हम नमर एवन पर है तो यह भारत के अपनी एक विश्यस्ता भी है स्केल भी है आवश्यक्ता भी है तो चीप की और सेमिकंड़क्टर के दुनिया में हम जो पॉलिसी लाए हैं उसको बहुत ही स्वागत हो रहा है करीब करीब सभी इस खेतर के लोग भारत में आने के जिसा में आकर्चित हो रहे हैं और उसके लिए जो बेसिंग नीड़ की जरुवत है उसमें हम पूरी तरह तयार हैं चाहे पॉलिसी के बात हो बहाँ पर आवश्यक्ता इंफ्रासेक्टर के बात हो सेंटर और स्टेट गवर्मेंट का एप्रासेक्टर सहियोगो इन सभी चीजों में हम साथ में हैं और इसलिया सबस्वे बड़ी बात हैं डिजाइन आज भी दुनिया की बड़ी-बड़ी आपकी सब कंपनिया भी है उनकी रिसर्च और इनोवेशन के सेंटर भारत में है सब के सब भारत के बारत के टालेंट से आथ अप परी तरह परिचित है भारत के टालेंट पर आपका पुरा भरोसा भी है तो हम डिजाइन इन इडिया के मूड में भी और आप काफी बल दे रहे हैं ताकि हम दुनिया को कुछ नया देने के लिए सेमिकंड्रक्टर में हम 15 बिलियन डॉलर का इडिशनल इन्वेस्टमेंट करनी दीशा में हम आगे बढ़ रहे हैं दुनिया भर से भी जैसा मैंने कहा है इन्वेस्टमेंट आ रहा है और भारत का प्राइवेट सेक्टर भी इन दिनों में काफी इस मात्रा में निवेस्ट कर रहा है हाली हुए हमने एक सेमिकोन इंडिया समीट की आप इसे कोई साथ ही उसमें थे भी भारत के पास ग्लोबल सेमिक अंडर कंड़क्टर एको सिस्टम सप्लाई चेन में एक रिलाइबल और कडिरिवल पार्टनर बनने की पुरी-पुरी ख्षमता है आज हमारा एलेक्ट्रोनिक सेक्टर एक सोपचास बिलियन डॉलर से ज्यादा का है हमारा एलक्षिस है 2030 में 500 बिलियन डॉलर तक ले जाने का है ताकि इस सेक्टर में 6 मिलियन नई जॉब्स की हम आपूर्ति कर सकते हैं इन लक्षों को पाने के लिए हम इंडस्ट्र के साथ चितना ज्यादा सयोग बढ़ सकता है हम उसके लिए तयार है और मैंने मेरी सिस्ट्रीम को भी प्रोएक्टिव करने के दिशा में मैं सफल रहा हूँ भारत में 500 मिलियन से ज़्यादा की वर्किंग पॉपलेशन है भारत की आउसत आयू 28 येस है और बड़ी बात यह है कि हमारा यूथ स्टेम की पढ़ाई में काफी रूची ले रहा है इवन बेटियां भी स्टेम के एजुकेशन में हमारी हां बेटियां भी लीड कर रही है और मुझे जियाद है कि एक देश में मैं वहाँ के बहुत बड़े नेता मुझे पूछ रहा था कि क्या आपके बच्चियां स्टेम के इंदर रूची लेती है जब मैंनों का आकड़ा बताया तो उनके लिए सर्प्राइज था कि भारत के बेटिया भी उन सारा छेत्रों में काफी कुछ कर रही है यूथ का ट्रेनिंग and अप्सकिलिंग यह मैं मानता हूँ कि भावती फोकस रिक्वार है कोई कि जिस प्रकार से टेक्नोलोजी में अप्ग्रेडेशन होता ही चला जा रहा है और स्कीलिंग में अगर हम अप्ग्रेडेशन नहीं करते हैं तो शायर हम रुख जाएंगे तो मेरा बल उस दिशा में भी उतना ही जादा है और इंडस्ट्री 4.0 के लिए इंडस्ट्री रेडी वर्कफोर्स वो हम एडवांस में काम करने के दिशा में आगे बढ़ते हैं आपका अनुवाव और आपकी रिक्वार्मेंट उसके आधार पर अगर कोई हमारे पास प्रोड़क्ट मिलता है तो हम उसके आधार पर काम आगे बढ़ा सकते हैं और बहुत तेजी से इसको हम बढ़ा सकते हैं हमारा लक्ष एक दो सालों में 85,000 टेक्निकल टेक्निशन, एंजिनियर्स and R.A.D. एक्सपर्ट उनका हम निर्मार करना चाहते हैं उस प्रकार का हम इको सेस्टिम बना करके रिक्वार्मेंट अनुकूल स्किलिंग उस दिशा में हम बल देने का प्रयास कर रहे हैं सेमिकंडॉक्टर डिजाइन रहे तो 20% हिस्सेदारी भारत की है और अब सरकार ने हर सेक्टर के लिए डिजाइन इन इंडिया की मुहीम शुरू की है और हाल में ही हमने हाई-एंड रिसर्च को प्रमोट कने के लिए 12 बिलियन डॉलर का रिसर्च फंड भी बनाया है क्योंकि हम इनोवेशन पर विशेश बल देना चाहते हैं भारत में मजबूत IPR फेंबर्क जो आपने उलेक किया IPR के समद में और टेक्नोलोजी और इनोवेशन को समुरक्षित कने के दिशा में भी हमारा उतना ही बल है हमने जो नया डेटा प्रोटेक्शन लोग बनाया है उससे भी आप जैसे साथ को मजबूत अब डेटा प्रोटेक्शन लोग का तो महत भाई है अब मैं डेटा पॉलिसी को ले कर भी आ रहा हूं और मैं गवर्ननस के मोडल में data governance पर भी बल दे रहा हूँ मैं governance में एक simultaneous pillar खड़ा करना चाहता हूँ जो governance के traditional model है उसके साथ साथ एक governance का data governance का model यह दोनों simultaneous कैसे काम करे तो कि बदलती हुई दुनिया में यह बहुत बड़ा role play करने वाला है और हम उस दिशा में आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे हैं भारत AI strategy बनाने वाले सबसे पहले देशों में से एक है और मैं तो जब पिछले बार यहां आया था तो White House में मारी यह छोटी सी technical group की meeting थी तो सुन्दर भी थे और उस दिन मैंने कहा था कि मेरे लिए AI का मटलब है America in India तो हम उस ताकत को और बढ़ाना चाहते हैं और भारत ने जो technology को democratize करने के दिशा में जो काम किया है वो हर प्रकार के divide को खतम करने वाला एक बहुत ही सफल प्रयोग है ऐसा हम अनुहो कर रहे हैं भारत AI के responsible और ethical उप्योग के लिए भी प्रतिवत है मैं हम G20 समीच में बैठे थे उसमें भी ethical use ये सबसे बड़ा agenda विशय था मारा और उसमें मैंने एक सुझाव दिया था कि जिस प्रकार से aviation किसी एक देश या एक राज्य के नियमों से नहीं चलता है पूरा aviation sector global rules and regulations चलता है दुनिया का छोटा देश होगा तो भी उसने अमेरिका के स्टांडर से ही aviation चलना पड़ेगा और अमेरिका कितना ही बड़ा देश के नहीं हो अपनी मन मरजे से नहीं चलेगा उसको भी छोटे देश की पद्धिया है उसको स्विकार करना पड़ेगा जिस प्रकार से aviation sector global governance बन चुका है बैसा ही digital हमें global governance का model ही खड़ा करना पड़ेगा किसी एक देश का governance, rules and negulation digital world के लिए चलने वाला नहीं है और हमारे सामने model है aviation sector एक successful model है सब लोग उसको follow करते है तो मैं G20 में इस विश्यो को मैंने बहुत आगरत से रखा है आगे भी मेरा यह प्रयास है इतना ही नहीं मैंने यह भी जिस प्रकार से deep fake के करन लोग आज परिशान है तो उसके सामने भी मैंने कहा कि क्यों न हम जब तक की समाज तयार नहीं होता है तब तक एक watermark हर इस प्रकार की चीजों पर watermark कहना चाहिए कि AI generated है तो एक व्यक्ति वह लगेगा इस पर मैं भरोसा करू या न करू और मैं मानता हूँ कि आप जैसे जो टेकनलोजिक एक्सपर्ट है माना उजाद कि बड़ी सेवा होगी यह ठीक है एक स्टेज आने के बाद साह जरूरत नहीं पड़ेगी देख आज हम उस स्टेज पर हैं हमें जरूरत पड़ेगी तो वाटर मार्क के साथ AI generated water mark यह कोई भी प्रोड़क्ट आएगा अगर AI touch है तो उपर आएगा ही आटोमेटिक आएगा AI generated है उसके लिए rules and negotiation काम नहीं करेंगे technology will give a solution और इसलिए मैं समझता हूँ दिशा में भी अगर इतने सारे brains यहां है तो आप जुरूर कुछ नो कुछ contribute कर सकते हैं आज भारत तेजी से global biotech power house के रूप में उपर रहा है और जैसा आप सब साथियों ने कहा भारत में bio pharma research promote करने के लिए एक fertile ecosystem है भारत में बड़ी संख्या में scientific talent पूर तो हाई है भारत का बड़ा और diverse gene pool भी है भारत की विशालता और विवित्यता ये मैं समझता हूँ कि वहाँ एक बार कोई चीज pioneer रही है और उसमें प्रयोग हुए है तो वो दुनिया में कहीं पर भी वो लागू हो सकते है इतनी विशालत और विवित्या भावरी पड़ी है affordable research की possibility भी है और affordable manufacturing और assured quality भी है bio secure act जो capacity gap create का होगा भारत उसे trusted और efficient तरीके से पूरा कर सकता है bio manufacturing को boost करने के लिए हम bio E3 policy लेकर आये हैं आपको साथ ध्यान में आयोगा पिछले सप्ता ही मैंने मेरी cabinet में bio E3 की policy हम लेकर आये हैं और एक बहुत futuristic policy हमने बनाई है bio E3 याने biotechnology for economy employment and environment इन तीनों चुजों को लेकर के मैंने bio E3 policy को बल दिया है के sector में भी होने की संभावना में देखता हूँ हमारा लक्ष है कि health security और global challenge के solution देने में भारत leadership के रोल में हो और जिसमें आप सब कर सयोग बहुत बड़ी हमें ताकत दे सकता है भारत प्रो प्लैनेट पीपल के अप्रोच को लेकर infrastructure बना रहा है innovate कर रहा है 2030 तक 500 गीगावर्ड renewable energy के target को achieve करने के लिए हम एक साथ कई स्थर पर काम कर रहे हैं और इसलिए आपके लिए manufacture में भी अद्भूत संभावना है Friends आत्मनीर भर और ससक्त भारत की विकास यात्रा में आप सभी को मैं एक सहयात्री के रूप में एक सहभागीदारी के रूप में हमेशा मानता हूं देखता हूं और उस प्रकार से हमारी यात्रा भी रही है आप सबका अनुभव भी है और मिज़ी विश्वात है कि भारत और अमेरिका की टेग कंपरेंज मिलकर ग्लोबल चैलेंजिस के समाधान से मैं एहम रोल निभाएगी मेरे टीम आपके जो सुजाओं मिले हैं उसको भी और आपने जो एक विश्वात प्रक्त क्या उसों भी हम बड़ी घंबिरता से लेते हुए आवश्यक्ता के अनुशार उसको हम फॉर्लोब भी करेंगे मेरे द्वार तो हमेशा खुले रहते हैं मैं हमेशा एक विद्यार्शी के तरह आप सब से कुछ सुनता हूं सेकता भी हूं और गवर्णस में उसको लाने का प्रहास भी करता ह ताकि मेरा देश भी उतना ही तेजी सागे बड़े लेकिन मैं फिर से एक बार आप सब समय निकाल करके आए मैं आपका बहुत-बहुत आभारी हूं और मैं आपका रुदे से आभारी हूं कि आप चिंता किये और इस काम को आगे बढ़ाए हो बहुत-बहुत धनवाजी